हेलो फ्रेंट्स, आप एक गहरी सांस लीजिए हम एक दिन में 30,000 बार सांस लेते हैं हमारे ब्रेन और सेल लगातार ऑक्सिजन प्राप्त करने की कोसिस करते रहते हैं ऑक्सिजन हमारे अस्तितिब के लिए बहुत ही ज़्यादा आवस्सक है लेकिन यह केवल एक छोटा सा प्रतिसत है कि हम के सभा में सांस लेते हैं तो क्या हुआ अगर ऑक्सिजन डबल हो जाए क्या यह कीड़ों को बड़ा बना देगा क्या सब कुछ आग पकड़ लेगा क्या यह आपको सुपर हियूमन बना देगा यदि हम प्रतिवी के बायो मंडल में आज ऑक्सिजन की मात्रा को दोगुना कर देते हैं तो यह कुछ चीजें हैं जिन से हमें निफटना होगा हमारे एटमोसफेर में लगभग 20% ऑक्सिजन और लगभग 78% नाइट्रोजन है भले ही यह हमारे बातावरण का सबसे महत्वपूर हिस्सा नहीं है लेकिन यह सबसे महत्वपूर है हमारे सरीर की 90% ऊटजा ऑक्सिजन से आती है बाकी भोजन और पानी से आप बेना ऑक्सिजन के इस वीडियो को नहीं देख पाएंगे आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे ऐसा इसलिए क्योंकि आप जीवेती नहीं होंगे और ना केबल मनुस्यों के लिए ओक्सीजन आवस्सक है या प्रत्वी पर सभी जीवेच चीजों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है अब यदि प्रत्वी इस महत्वपूर्ण तत्व की मात्रा को दोगुना कर देता है तो क्या होगा पहली चीज जो आप नोटिस करेंगे सायद बे बिसालकाय कीडे होंगे त्रेकुआ नामक छोटी ट्यूबों के माध्यम से कीडे सांस लेते हैं बिज्ञानकों ने सिद्धानत दिया है कि यदि इन ट्यूबों में अधिक ऑक्सिजन जाएगी तो मकडियां और तिल चिटे जैसे कीडे बहुत बड़े हो जाएंगे लगभग 300 मिलियन साल पहले प्रिहिस्टोरिक पीरियट के दोरान प्रत्वी का बातावरण 30% ऑक्सिजन था उस समय के दोरान कीडे जादा बड़े थे द्रेगन फिलीज बाजों के आकार के थे जबकि कोछ मकडियां छोटे पक्षियों के आकार के थे प्रत्वी के ऑक्सिजन के इस्तर को दोगुना करने का मतलब होगा कि तब तक हमारे बायो मंडल में और भी अधिक ऑक्सिजन होगा हमारे कीडे और भी अधिक विसाल होंगे हाला कि ये विसालकाई कीडे आपको आपके पैच्च से दूर कर देगी लेकिन आप यह जानकर बहतर महसूस करेंगे कि आपके पास उन्हें बाहर निकालने के लिए ज़्यादा ताकत होगी ज़्यादा ऑक्सिजन के साथ आप बहुत अधिक उर्जा रखते हैं आज का मानब बहुत आलसी है लेकिन ज्यादा उक्सीजन से आप अधिक सतर्क भी रहेंगे अधिक उक्सीजन आपकी सरीर में जाएगी जिससे आप सर्कुलीसन सिस्टम में सुधार कर पाएंगे और इससे आपकी उर्जा बढ़ेगी उक्सीजन डबल होने से आप कम बीमार होंगे क्योंकि उक्सीजन डबल होने के कारण आपका सरीर बीमारी को खुदबा खुदी ठीक कर लेगा जिससे आप स्वस्त रहेंगे आपको बहुत कम सर्दी होगी आप सुपरमेन की तरह होंगे लेकिन आपके सरीर को ओक्सियन डबल मिलने के कारण उससे कुछ गंभीर और लंबी हेल्थ प्रॉबलम भी हो सकती है ओक्सिजन के बढ़े हुए इस्तर के साथ मनुस्यों में ओक्सिजन के जिहर बंजानी की भी संभावना बढ़ जाएगी यह तब होता है जब मनुस्य अपने सरीर की तुलना में ओक्सिजन के इस्तर में प्रदी के संपर्क में आता है समय के साथ यह फैपड़ों को नुकसान करेगा देखने में भी आपको खरावी आएगी और सेल्स को दुबारा बनने में ज़्यादा टाइम लगेगा आपकी सरीर में बहुत अधिक उक्सिजन होने से आपके बोड़ी एटम बनाएगी और यह अधर इलेक्टरोनों के साथ मिलकर पियर बनाएगा जब ऐसा होगा तो यह आपके सरीर और आपकी डियाने को नुकसान पहुचा सकता है अरे हाँ और आग के बारे में तो हमने बात ही नहीं की खेर बातवरण में अधिक उक्सिजन के साथ सब कुछ अधिक आसानी से आग पकर लेगा सामानियत है जब आप उक्सिजन की कमी के कारण आग नहीं लगा सकते वहां और भी अधिक oxygen होने के कारण बातावरान में सब कुछ कितना आसान होगा यहां तक की गीली लकणियां और गीली जानियां भी अग पकड़ लिंगी और oxygen सिर्फ हमारे atmosphere में ही नहीं होगा यह प्रत्वी की soil में भी एक बड़ी भूमी कनेवाता है और अधिक oxygen के साथ soil भारी हो जाएगी जिस से लेथोइसपेर हमारे atmosphere से अधिक भारी हो जाएगी जिस से पाने में oxygen ज्यादा मिलेगा और hydrogen पेरोकलाइड में बड़ जाएगा तो कुछ अच्छा और कुछ बुरहा इसके साथ आता ही है लेकिन सौभागे से आप यह जानकर राहत की सांस ले सकते हैं कि हमारे बातवरण में केवल 20% oxygen है और अब तक यह हमारे लिए बहुत अच्छा काम कर रहा है लेकिन कल्पना कीजिए कि अगर हमारे पास oxygen ही ना होता तो तो दोस्तों आज का हमारे यह वीडियो आप लोग को कैसे लगा हमें बताएं लाइक करें हमारे वीडियो को सेर करें और चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा तो मिलते हैं